तो दोस्तों, पिछले साल दिसंबर महीने में agni 5 missile का एक नाइट ट्रायल को अंजाम दिया गया था। हालाँकि दोस्तों, इस मिसाइल को चाइना की तरफ़ से ट्रैक करने का भरपूर कोशिश किया गया था, लेकिन चाइना इसमें विफल रहा। पर दोस्तों, ये जो मिसाइल पिछले साल परीक्षण हुआ था, ये असल में पहले परीक्षण किया गया agni 5 missile से काफ़ी अलग था। रिपोर्ट के मुताबिक पिछले साल जिस मिसाइल का परीक्षण किया गया था, वो असल में agni 5 के जो पहले के वेरियंट है, उससे केवल मात्र लंबे दूरी तक टारगेट को नहीं निशाना बना सकता है, बल्कि उससे हल्का भी था। और इन्हीं कारणों की वजह से पिछले साल के इस agni 5 missile को agni 5 Mark 2 भी कई कई जगहों में कहा जा रहा है। और दोस्तों, अब agni 5 Mark 2 मिसाइलों के जो जानकारी है, शायद उसे डीआरडीओ के तरफ़ से रिवील कर दिया गया है। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊँगा कि भारत के इतने सीक्रेट मिसाइल के जो जानकारी है, वो क्या डीआरडीओ की तरफ़ से जानबूझ के रिवील कर दिया गया है या फिर ये गलती से Leak हो गया। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। अब दोस्तों, ये जो संपूर्ण घटना है, ये एक स्मृति चिन्ह को लेके है। बेसिकली दोस्तों, Director General of Naval Armament Inspection DGNAI Rear Admiral Sanjay Mishra को उनके मिसाइल डेवलपमेंट को लेके जो कंट्रीब्यूशन है उसे लेके सम्मानित किया गया और उनके सम्मान में Defence Research and Development Organisation के तरफ़ से उन्हें एक स्मृति चिन्ह भेंट किया गया जो कि मिसाइल और क्लस्टर को लेके था। और दोस्तों, ये जो स्मृति चिन्ह है इसे रेयर एडमिरल मिश्रा के तरफ़ से जब पब्लिक के सामने रखा गया तो दोस्तों इसके ऊपर कई सारे डिफेंस एक्सपर्टों का नज़र गया, क्योंकि इस स्मृति चिन्ह में एक अनोखा मिसाइल को भी दिखाया गया है जिसे कि agni 5 Mark 2 कहा जाता है। बेसिकली दोस्तों, ये जो agni 5 Mark 2 Missile है, ये अब तक केवल मात्र खबरों के ही चर्चा में था और कहीं पे भी इस मिसाइल का कोई ऑफिशियल जानकारी नहीं था। इवन कभी भी ऑफिशियली इस मिसाइल को या फिर कहे तो ऐसे नाम का किसी मिसाइल को रिकॉग्नाइज नहीं किया गया, लेकिन पहली बार की तरह किसी स्मृति चिन्ह में इस मिसाइल को देखे जाने के बाद एक तरीके से आप कह सकते हैं कि agni 5 Mark 2 Missile को लेके अब डिफेंस एक्सपर्ट और उनके कम्युनिटी के बीच में काफ़ी अधिक चर्चा शुरू हो चुका है। अब दोस्तों, agni 5 Mark 2 मिसाइलों को लेके जितने भी चर्चा है, उन चर्चाओं के मुताबिक ये agni 5 मिसाइलों के ही एक अपग्रेडेड वर्जन है। इंडियन आर्म फोर्सेस के बेड़े के सबसे लंबे दूरी तक मार करने वाला ये जो मिसाइल है, ये खाली इंडिया के जो स्ट्रेटेजिक पावर है उसे ही मज़बूत नहीं कर रहा है, बल्कि इंटरनेशनल स्टेज में इंडिया का जो रुतबा होना चाहिए उसे भी स्टेब्लिश कर रहा है। दोस्तों, इस तरीके के लॉन्ग रेंज के मिसाइलों को लेके सपना तो कई सारे देश देखता है, लेकिन इन सपनों को पूरा करने में सक्षम कुछ ही गिने चुने देश हुआ है और भारत भी इन देशों में agni 5 मिसाइलों के वजह से आया है। और दोस्तों, कई सारे स्ट्रेटेजिक कारणों के वजह से भारत की तरफ़ से कभी भी खुल के agni 5 मिसाइलों का जानकारी पब्लिकली नहीं रखा गया है और जहाँ पे भी इन मिसाइलों के जानकारी को लेकर दावा किया जाता है, वो केवल मात्र एक तरीके का स्पेकुलेशन ही है। और दोस्तों, ऐसे स्पेकुलेशन के तहत पिछले साल के टेस्ट के बाद agni 5 Mark 2 मिसाइलों को लेके जो रिपोर्टें आया था, उन रिपोर्टों के मुताबिक ये जो मिसाइल है, इसके वज़न को कॉम्पोजिट मटेरियल का इस्तेमाल करके करीब करीब पहले के मिसाइल के मुकाबले में मतलब agni 5 missile के मुकाबले में 20 प्रतिशत तक कम किया गया है। और इसके कारण अब ये जो मिसाइल है, ये करीबन 40 टन वज़न का मतलब 4000 किलोग्राम का मिसाइल है, जबकि ये 1100 किलोग्राम मतलब 1.1 टन तक परमाणु हथियारों को कैरी कर सकता है। agni 5 Mark 2 मिसाइलों को लेके ये भी दावा किया जाता है कि ये अपने अधिकतम वॉरहेड कैपेबिलिटी के साथ करीबन 7000 किलोमीटर दूर तक टारगेटों को निशाना बनाने में सक्षम है। जबकि वहीं पे मिनिमम पेलोड के साथ ये भी दावा किया जाता है कि ये जो मिसाइल है ये 8000 से 9000 किलोमीटर दूर तक टारगेट को निशाना बना सकेगा, जबकि इतने ही पेलोड के साथ इससे पहले वाले वर्जन मतलब agni 5 मार्क वन जो मिसाइल है वो करीबन 6000 किलोमीटर दूर तक ही टारगेट को निशाना बनाने में सक्षम था। दोस्तों बेसिकली agni 5 Mark 2 मिसाइलों को इंडिया के जो स्ट्रेटेजिक डिटरेंस है उसे मजबूत करने के लिए ही बनाया गया है और आप लोगों को पता ही होगा कि इतने लंबे दूरी का मिसाइल भारत को असल में किस देश के होश ठिकाने लाने के लिए बनाने का जरूरत पड़ा है। हालांकि इसके साथ साथ भारत अब कुछ गिने चुने ऐसे देशों के लिस्ट में भी शामिल हो चुका है जो कि इंटरकॉन्टिनेंटल रेंज बैलिस्टिक मिसाइलों का मालिक है। और वहीं पे दोस्तों इसके साथ साथ भारत अब अपने सबसे बड़े दुश्मन के लगभग सभी क्षेत्र को निशाना बनाने में भी सक्षम हो चुका है। पर दोस्तों ये जो स्मृति चिन्ह है इसे लेके ही एक तरीके से अब कई तरीके के अलग अलग स्पेकुलेशन आ रहा है, जहां पे मिसाइलों के एग्जैक्ट डिटेल तो कहीं पे नहीं कहा गया है, लेकिन स्मृति चिन्ह के साथ एटलीस्ट ये साबित हो चुका है कि भारत agni 5 मार्क 1 मिसाइलों के अलावा एक मार्क 2 मिसाइलों को भी तैयार किया है। और अब तक एक साल से जिन मीडिया रिपोर्टों में अलग अलग तरीके के स्पेकुलेशन को रखा जा रहा था, इस स्मृति चिन्ह के बाद उन स्पेकुलेशनों के ऊपर भी एक तरीके से मोहर लग गया। अब दोस्तों ये जो स्मृति चिन्ह है इसे जानबूझ के दुनिया के सामने रखा गया है या फिर अनजाने ये दुनिया के सामने आ गया है, इसके बारे में तो अभी से सही तरीके से नहीं कहा जा सकता, लेकिन एटलीस्ट इस घटना के वजह से agni 5 Mark 2 Missile जो है ये दुनिया के सामने आ चुका है। अब दोस्तों और एक ऐसे ही हैरान करने वाले घटना के बारे में इसरो के तरफ से दुनिया को जानकारी दिया गया है। दोस्तों ये घटना असल में इसरो के नेक्स्ट मार्स मिशन को लेके है। रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि जिस तरीके से इसरो के द्वारा चांद के ऊपर चंद्रयान लैंडर और रोवर को लैंड किया गया, उसी तरीके से इसरो के तरफ से अब मंगल के लिए भी एक मिशन को प्लान किया जा रहा है। बेसिकली दोस्तों इसरो के चेयरमैन डॉक्टर एस सोमनाथ के तरफ से न्यू दिल्ली में स्थित इंडियन नेशनल साइंस एकेडमी में अपने बातों को रखते हुए कई तरीके के इसरो के नेक्स्ट मिशनों का जानकारी पब्लिक के सामने रखा गया है और इनमें नेक्स्ट मार्स मिशन का भी जिक्र है। उनके तरफ से बताया गया है कि इसरो फिलहाल इस मिशन को लेके कॉन्सेप्चुअल स्टेज में मतलब संपूर्ण इनिशियल स्टेज में है और ये मिशन जो है ये एक रोवर और लैंडर के साथ होगा। अब दोस्तों मार्स मिशन को लेके इसरो के तरफ से ऑलरेडी एक बहुत बड़ा अचीवमेंट साल 2014 में किया जा चुका है, जिससे कि मंगलयान या फिर कहे तो मार्स ऑर्बिटल मिशन भी कहा जाता है। और साल 2014 में भारत की तरफ से पहले प्रयास में ही मंगल में अपना एक सैटेलाइट भेजा गया था। अब दोस्तों इसके बाद पहले से एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि इंडिया का जो नेक्स्ट मार्स मिशन होगा वो मंगल ग्रह के ऊपर लैंडर उतारने को लेके होगा, क्योंकि इसी तर्ज पे ही चंद्रयान मिशनों को भी भारत के द्वारा अंजाम दिया गया। दोस्तों चंद्रयान वन को भी एज ए सैटेलाइट के रूप में चांद के कक्ष में स्थापित किया गया था, जबकि उसके बाद जो चंद्रयान टू मिशन था उसे चाँद के ऊपर लैंडर और रोवर उतारने को लेके ही तैयार किया गया था। हालाँकि उस मिशन में भारत को संपूर्ण सफलता नहीं मिला, लेकिन चंद्रयान थ्री मिशन के साथ भारत को अपने रोवर और लैंडर उतारने का सफलता मिल चुका है। अब इस सफलता का इस्तेमाल भारत मंगलयान मिशन के लिए भी कर सकेगा, लेकिन दोस्तों इसके लिए शायद हमें और थोड़ा इंतज़ार करना पड़े, क्योंकि चाँद के सतह के ऊपर लैंडर और रोवर को उतारना शायद उतना चैलेंजिंग ना हो, क्योंकि चाँद का जो ग्रेविटी है वो कम है, लेकिन मंगलयान को मंगल के सतह के ऊपर उतारना भारत के लिए थोड़ा चैलेंजिंग हो सकता है। दोस्तों, मंगल ग्रह के सतह के ऊपर अब तक सफलतापूर्वक लैंड कर चुके रोवरों को अगर देखा जाए तो इसका संख्या टोटल छह है, जिनमें पाँच अमेरिका का है और एक चाइना का है। पर फ़िलहाल दो ही रोवर मंगल के सतह के ऊपर अभी भी एक्टिव है। हालाँकि वहीं पे सोवियत यूनियन के तरफ़ से भी दो बार प्रयास चलाया जा चुका है, लेकिन इसमें सोवियत यूनियन को विफलता का सामना करना पड़ा। हालाँकि दोस्तों, इसके अलावा रशिया और यूरोपियन यूनियन का भी एक ज्वाइंट प्लान था मंगल ग्रह के ऊपर उतरने को लेके, लेकिन रशिया और यूक्रेन के लड़ाई के बाद ये हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा इसके बारे में अभी से नहीं कहा जा सकता। और भारत और रशिया का भी एक ज्वाइंट प्लान है जो कि शायद साल 2025 तक लॉन्च हो, जबकि इसके अलावा जापान और भारत भी अपने खुद के इंडिविजुअल प्रोजेक्टों को मंगल ग्रह के लिए तैयार कर रहा है। और दोस्तों, अगर भारत से पहले रशिया या कोई और देश नहीं पहुँचता है तो शायद भारत दुनिया का तीसरा ऐसा देश होगा जो मंगल ग्रह के ऊपर अपने लैंडर को उतारेगा। पर दोस्तों, अभी भी ये जो प्रोजेक्ट है इसे इनिशियल या फिर कह तो नेगोशिएशन स्टेज पे रखा गया है, जिसका मतलब ये है कि कब तक ये प्रोजेक्ट को लेके अप्रूवल मिलेगा, भारत कब तक अपने सैटेलाइट और रॉकेटों को तैयार करेगा, ये सुनिश्चित नहीं हुआ है। और एक तरीके से आप मान के चलिए कि इसे सुनिश्चित करने के लिए भी एक दो साल के समय लग जाएगा और उसके बाद ही हम कह सकेंगे कि भारत की तरफ़ से चंद्रयान के बाद मंगलयान को कब लॉन्च किया जा सकता है। पर अगर दोस्तों ये होता है तो ये भारत के साइंटिफिक डेवलपमेंट के लिए एक बहुत बड़ा अचीवमेंट होगा, क्योंकि चाँद के सतह के ऊपर उतरने वाला भारत चौथा देश हो सकता है, लेकिन पहला ऐसा देश है जो कि दक्षिणी ध्रुव में उतरा है और मंगलयान को भी भारत उसी तर्ज पे ही डेवलप करेगा जिससे कि भारत को एक साइंटिफिक अचीवमेंट मिले और भारत के नाम इन देशों से आगे रख के गिना जाए। दूसरी तरफ़ दोस्तों, जो पहला मंगलयान मिशन भारत की तरफ़ से अंजाम दिया गया था, उसे भी अगर देखा जाए तो ये भी एक रिकॉर्ड था, क्योंकि कई सारे देश ऐसे हैं, इवन अमेरिका भी कई सारे प्रयास के बाद ही अपने उपग्रह को मंगल तक पहुँचने पहुँचाने में सफल रहा, लेकिन भारत अपने पहले प्रयास में और वो भी काफ़ी किफायती लागत में मंगल तक पहुँचने में सफल था। दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि कब तक भारत की तरफ़ से नेक्स्ट मंगलयान मिशन को अंजाम दिया जा सकता है? कमेंट करके अपने राय अवश्य दीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते हैं समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।